के बारे में और अब बात करते हैं इस साल की टॉप फाइव वर्स्ट फिल्म्स के बारे में। और पाँचवें नंबर पे है बॉलीवुड बेरोजगार स्टार किड सेवा योजना के अंडर बनी आर्चीज। और ये फ़िल्म सेम आर्चीज नाम के कॉमिक बुक पे बेस्ड है। और इसमें जिन जिन स्टार किड्स को कास्ट किया गया है, उन सभी ने एकदम स्टार किड्स वाली एक्टिंग करी है। और ये फ़िल्म ज़रा भी रिलेटेबल नहीं है, क्योंकि ये फ़िल्म बस इलाइट रिच लोगों के लिए ही बनाई गई है। और ये फ़िल्म एक इंडियन एडेप्टेशन होने के बावजूद भी पूरी फ़िल्म में बस 90 परसेंट इंग्लिश ही बोली गई है। और जो 10 परसेंट हिंदी बोली भी गई है, उसको सुन के यही लगता है कि इससे बेटर ये लोग हिंदी ना ही बोले तो अच्छा
Um, और कल के लिए I'm I'm sorry.
You should be, you forgot me.
No, don't say that.
तो फिर क्या बोलूं?
Just forgive me, please.
Okay, fine.
रहेगा। और चौथे नंबर पे है सनी पाजी की फ़िल्म गटर टू, जिसको सिर्फ़ और सिर्फ़ सनी देओल का करियर रिवाइव करने के लिए और गदर वन जो इतनी बड़ी इंडस्ट्री हिट थी उसके नाम पे पैसे छापने के लिए ही बनाया गया है। और फ़िल्म को बस ऐसे ही बिना किसी मेहनत के ही बना दिया गया। इसका स्क्रीन प्ले इतना चीप है कि हमें ऐसा लगता है कि हम कोई फ़िल्म नहीं बल्कि एक टीवी सीरियल देख रहे हैं। और गदर वन के नाम पे पैसे कमाने के लिए बस इसकी कहानी को जैसे तैसे करके पार्ट वन के साथ जोड़ दिया गया। और उस पर्पज में ये फ़िल्म कामयाब भी हुई क्योंकि इस फ़िल्म ने इंडिया में पाँच सौ करोड़ प्लस नेट बिज़नेस किया है। और फ़िल्म का एक लौता सेविंग ग्रेस बस सनी देओल ही है। अगर उनको इस फ़िल्म में से निकाल दिया जाए तो ये फ़िल्म शायद उतने पैसे नहीं कमा पाती। जस्ट लाइक शाहरुख खान पठान में नहीं होते तो पठान भी उतने पैसे नहीं कमाती। और Worst Movies की बात हो रही है और सलमान खान की मूवीज़ लिस्ट में ना हो ऐसा कैसे हो सकता है? तो तीसरे नंबर पर है सलमान खान की किसी का भाई किसी की जान। फ़िल्म को बनाने के लिए सलमान खान ने अपने इकोसिस्टम में से एक डायरेक्टर को लिया और बाकी के कास्ट मेंबर को भी लिया। और फिर एक कैमरा लगा के भाई ने अपनी यूजुअल बकचोदी चालू कर दी और दूसरों को भी बोल दिया कि सब अपना अपना देख लो। और सलमान खान बस पूरी फ़िल्म में एक जोकर बने घूम रहे हैं और उनकी तरफ़ से हमें कोई भी एफर्ट देखने को नहीं मिलता। और बाकी सारी कास्ट ने एकदम क्रिंज वर्दी काम किया है। तो ओवरऑल ये फ़िल्म बस एक सलमान खान का टाइम पास है जो कि उन्होंने लॉकडाउन में किया था। और अब बात करते हैं नंबर टू के बारे में। तो नंबर टू पे है इंडिया की पहली डिस्टोपियन मूवी गणपत, जिसमें एक डिस्टोपियन सेटिंग दिखाई गई है और बस दिखाई गई है क्योंकि इसका कहानी में कोई भी यूज़ नहीं किया गया। और आज से पचास साल बाद भी मेन कैरेक्टर का नाम गुड्डू ही है, जिसको टाइगर श्रॉफ ने प्ले किया है और वो हमेशा की तरह बस उछल कूद ही कर रहे हैं। और जहाँ बात आती है डायलॉग डिलीवरी की, वहाँ उनका मुँह बस तीस परसेंट ही खुलता है और वहाँ उन्होंने बस उतने ही एक्सप्रेशन दिए हैं जितने की चांसेस है राहुल गांधी के नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर बनने के, यानी कि ज़ीरो।
Sorry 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 sorry.
और मूवी का वीएफएक्स तो खराब है ही, पर डिस्टोपियन सिटी को क्रिएट करने के लिए यहाँ वहाँ से टेम्पलेट को चोरी किया गया और उनको बिना चेंज किए गए वैसे ही मूवी में लगा दिया गया। और आलस तो इतनी थी कि वो एक फ्रेम में से ग्रीन स्क्रीन एडिट करना ही भूल गए, जो कि एक बहुत ही बेसिक गलती है। और अब आगे बात करते हैं इस साल की तो क्या शायद इंडियन सिनेमा हिस्ट्री की सबसे वर्स्ट फ़िल्म के बारे में। और हमारी लिस्ट में नंबर वन आदि पुरुष। इस मूवी के पास सब कुछ था, 600-700 करोड़ का बजट, बहुत बड़ी स्टार कास्ट और एक रामायण जैसी कहानी। बस इस फ़िल्म को अपना एग्जीक्यूशन ही अच्छा करना था, वो भी इस फ़िल्म ने नहीं किया। और मूवी को पहले अपने वीएफएक्स के नाम पे बेचा जा रहा था। और मूवी के वीएफएक्स और सीजीआई अच्छे हैं, लेकिन शायद इस जनरेशन के पास वो एडवांस दिमाग नहीं है कि इस मूवी के वीएफएक्स और सीजीआई को समझ सके।
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on.
इसीलिए इस मूवी के वीएफएक्स को फ्यूचर की जनरेशन को ध्यान में रख के बनाया है कि शायद आज से पाँच छः जनरेशन के बाद लोगों के पास इतना एडवांस दिमाग होगा कि वो इस वीएफएक्स को समझ पाएगी। और तो और मूवी अपने डायलॉग्स की वजह से भी काफ़ी चर्चा में रही और वो डायलॉग इतनी गलत तरीके से लिखे गए थे कि उन डायलॉग्स को मूवी के रिलीज के बाद बदलना पड़ा। और तो और सबसे बड़ी गलती तो ये थी कि prabhas को प्रभु श्री राम के रोल में कास्ट करना, क्योंकि वो अपनी तरफ से कुछ भी एफर्ट डालते हुए नहीं दिखाई देते, क्योंकि उनके फेशियल एक्सप्रेशन और बॉडी लैंग्वेज को देख के ऐसा लगता है कि सुबह सीधा सीधा उठ के डायरेक्ट सेट पे ही आए हैं, क्योंकि कोई एनर्जी ही नहीं दिखाई देती हमें उनके परफॉर्मेंस में। और इतने सारे रिसोर्सेज होने के बावजूद भी ओम राउत से एक अच्छी फिल्म नहीं बनी। तो ये तो थी मेरी लिस्ट इस साल की बेस्ट और Worst Movies के बारे में। आपकी क्या लिस्ट है वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।